जय हिंद साथियों, डीएलएड हेल्पर में आपका स्वागत है। आज कुछ प्रश्न जो आपके मन में हमेशा उगती होगी, इस प्रश्नों का जवाब लेकर मैं आपके बीच मौजूद हूँ। एक नंबर प्रश्न आप सभी का यही होता है कि डीएलएड क्या होता है, उसके बाद इसकी योग्यता क्या चाहिए, एडमिशन कैसे ले, एग्ज़ाम पैटर्न और सिलेबस क्या होता है, और एग्ज़ाम पैटर्न को फॉलो कहाँ से करें, जॉब के क्या क्या अवसर हैं। इन सभी के सवालों के जवाब आप सबों को आज मिल जाएगी। डीएलएड डीएलएड एक दो वर्षीय डिप्लोमा कोर्स होती है, जिसे करने के बाद आप शिक्षक के पद पर जाने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, जो कि आप अगर ग्रेजुएट कैंडिडेट है तो कक्षा एक से लेकर कक्षा आठ तक के छात्रों को शिक्षा दे सकते हैं, या आप सिर्फ टेन प्लस टू किए हुए हैं, यानी कि ट्वेल्थ पास है और ट्वेल्थ पास है तो आप वन से लेकर फाइव तक के शिक्षक बन सकते हैं। इसकी योग्यता क्या चाहिए? योग्यता के लिए ज़्यादा कुछ नहीं, योग्यता के लिए आपकी आयु सीमा सत्रह वर्ष है और न्यूनतम आपकी आयु सत्रह वर्ष होनी चाहिए, अधिकतम आयु सीमा इसमें नहीं दी गई है। आप जितने भी वर्ष के हो डीएलएड कोर्स कर सकते हैं। इसके अलावा आपका टेन प्लस टू यानी कि ट्वेल्थ में पचास प्रतिशत अंक होना अनिवार्य है। अन्य कैटेगरी के जो जाति होते हैं या विकलांग होते हैं उनके लिए आरक्षण की व्यवस्था भी की गई है। एडमिशन कैसे ले? तो एडमिशन लेने के लिए हर प्रत्येक वर्ष दिसंबर में इसका फॉर्म आता है। फॉर्म अप्लाई करने के बाद आपका एक एंट्रेंस एग्जाम होता है। एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के बाद आपको कॉलेजों में नामांकन की सुविधा उपलब्ध कराई जाती है, जो कि बिहार सरकार के द्वारा की जाती है। एग्ज़ाम पैटर्न और सिलेबस, जो इसके एंट्रेंस एग्ज़ाम होते हैं उसके एग्ज़ाम पैटर्न और सिलेबस टोटली टेंथ का सिलेबस होता है, पूरा टेंथ लेवल के क्वेश्चन होते हैं। इसके अलावा सीडीपी के कुछ क्वेश्चन होते हैं जो मामूली से होते हैं, और जीके और करंट अफेयर्स के कुछ क्वेश्चन हैं होते हैं। कहाँ से करें? टेंथ का आप अगर सिलेबस सही से पढ़े हैं तो आपका आराम से एग्जाम हो जाएगा और एडमिशन भी आराम से हो जाएगा। जॉब के अवसर और सैलरी, डीएलएड से जॉब के क्या-क्या अवसर हैं? तो देखिए, डीएलएड करने के बाद एक तो आप बिहार में नियोजित शिक्षक के पद पे आ सकते हैं, जिसकी सैलरी बाईस हज़ार से शुरू होती है तथा इसमें प्रत्येक वर्ष पंद्रह प्रतिशत की बढ़ोतरी होती है। या इसके अलावा के वी एस जो केंद्रीय विद्यालय की जो बहाली आती है उसमें आप डीएलएड के बाद सीटेट क्वालिफाई होने के बाद आप उसके लिए भी तैयारी कर सकते हैं। उसके बाद डीएसएसबी जो दिल्ली के शिक्षक होते हैं उसके लिए, या इसके अलावा जो अदर स्टेट के हैं जैसे कि यूपी टेट, हरियाणा टेट, इनके लिए उस वहाँ टेट की एग्ज़ाम को आप क्वालिफाई करेंगे, उसके बाद आपके पास डीएलएड की डिग्री होनी चाहिए तथा आप वहाँ के भी शिक्षक बन सकते हैं।
तो आज के वीडियो समाप्त करने से पहले आप सभी को मैं बताना चाहूँगा कि इस चैनल पे डीएलएड हेल्पर चैनल पे आप सभी को डीएलएड दो वर्षीय कोर्स के दौरान जितने भी कॉलेज की आवश्यकताएं होती है, जैसे कि लेसन प्लान बनाना, बच्चों से बातचीत करना, कक्षा के अवलोकन करना, सभी कंटेंट या एक्शन रिसर्च हो, सभी कंटेंट आपको इस चैनल पे उपलब्ध कराई जाएगी, जो कि धीरे धीरे करके इस चैनल पर अपलोड की जाएगी। जितने भी डीएलएड के नए प्रशिक्षु छात्र हैं जो कि वर्तमान में ट्रेनिंग कॉलेजों में नामांकन कराए हैं या नामांकन लेने वाले हैं, उनके लिए अति महत्वपूर्ण है। तथा चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जय हिंद, जय भारत।